हेलो स्टूडेंट, आज हम नाइन्थ क्लास के सेकंड चैप्टर यूरोप में समाजवाद और रूसी क्रांति के फोर्थ पार्ट में, यानी कि ये इसका लास्ट पार्ट है, इससे पहले आपने 1917 की फरवरी क्रांति और अक्टूबर क्रांति पढ़ ली है। हम देखते हैं बोल्शेविकों ने बहुत सारे सुधार भी किए हैं, देश में मजदूरों और किसानों के बीच में काफी काम किया है, देश को विश्व युद्ध से अलग कर दिया है, परंतु उन्होंने कुछ ऐसे काम भी करे, कुछ ऐसी नीतियां भी बनाई जिससे उनके विरोधियों की संख्या भी कम नहीं थी। उन्होंने ट्रेड यूनियनों पर नियंत्रण रखना शुरू कर दिया और गुप्तचर पुलिस रखी। जो भी बोल्शेविकों की आलोचना करते थे, ये गुप्तचर पुलिस उन्हें दंडित करती थी और सेंसरशिप लगा दी। दक्षिण रूस में बोल्शेविकों के विरोधी बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे लोग बोल्शेविकों की नीतियों के निंदा करते थे, जिससे देश में गृह युद्ध शुरू हो गया। जब बोल्शेविकों ने जमीन के पुनर्वितरण का आदेश दिया तो रूसी सेना टूटने लगी, क्योंकि सेना में बहुत सारे सिपाही किसान थे और भूमि पाने के लिए वह सब घर लौटने लगे। और इसी बीच गैर बोल्शेविक समाजवादियों, उदारवादियों, राजशाहियों ने बोल्शेविकों के विद्रोह की निंदा कर दी और इन तीनों के वर्गों के बीच में तनातनी पैदा हो गई। और इस सब में राजशाहियों और गैर बोल्शेविक उदारवादियों का साथ फ्रांस, अमेरिका, जापान, ब्रिटिश जैसे देशों ने दिया, क्योंकि ये सभी शक्तियां रूस में समाजवाद को फलते फूलते नहीं देखना चाहती थी। इसी सब के चलते देश में गृह युद्ध के दौरान लूटमार, डकैती, भुखमरी जैसी समस्या बड़े पैमाने पर फैल गई। बोल्शेविकों ने मध्य एशिया स्थित खीवा में उपनिवेशकों, जो बोल्शेविक उपनिवेशकों ने समाजवाद की रक्षा के नाम पर जो वहां के स्थानीय राष्ट्रवादी थे उनका बहुत बड़े पैमाने पर कत्लेआम कर दिया, जिससे ऐसे हालात पैदा हो गए, लोगों को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि ये बोल्शेविक सरकार क्या चाहती है। इसी सभी समस्या से निपटने के लिए लेनिन ने जो 1917 में सोवियत संघ की स्थापना करी थी, जिसको यूएसएसआर भी कहते हैं, उसमें आर्मेनिया, अजरबैजान, जॉर्जिया, यूक्रेन, बेलारूसी जितने भी राष्ट्र थे, इनको अपना शासन स्वयं चलाने का अधिकार दे दिया, परंतु कुछ कठोर नीतियां भी उन पे थोप दी, जिससे विभिन्न राष्ट्रों का विश्वास जीतने में सफल नहीं हो पाए और ये गृह युद्ध 1923 में समाप्त हुआ। अब समाजवादी समाज की निर, के निर्माण को हम पढ़ते हैं कि गृह युद्ध के दौरान बोल्शेविकों ने उद्योगों और बैंकों के राष्ट्रीयकरण को जारी रखा जो वो कर रहे थे पहले, और उन्होंने किसानों को उस जमीन पर खेती की छूट दे दी जिसका समाजीकरण किया जा, जा चुका था। देश को नियोजित तरीके से चलाने के लिए पंचवर्षीय योजना बनानी शुरू की गई, यानी कि पांच साल के लिए लक्ष्य तय किया गया कि क्या-क्या कार्य करने हैं। और औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने सभी तरह की कीमतों को स्थिर कर दिया, जिससे देश के आर्थिक विकास को गति मिले। इस सबसे उन्नीस से 1933 के बीच तेल, कोयले, स्टील के उत्पादन में 100 प्रतिशत वृद्धि हुई और नए नए शहर बसने लगे। परंतु जब बच्चों इतनी तेज़ी से देश का आर्थिक विकास हो रहा है, उद्योग धंधों को बढ़ावा मिल रहा है तो इससे क्या हो रहा था? मजदूरों को बहुत ही सख्त ज़िंदगी गुजारनी पड़ रही थी, उन्हें कई कई घंटे काम करना पड़ रहा था। इसका मजदूरों के स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ रहा था, काम बीच बीच में रुक रहा था, कई बार काम रोकना पड़ रहा था। तो इस सबसे छुटकारा पाने के लिए मजदूरों की स्थिति में सुधार किया गया। एक विस्तारित शिक्षा व्यवस्था विकसित की गई और फैक्ट्री कामगारों एवं किसानों को विश्वविद्यालयों में दाखिल दिलाने के लिए खास इंतज़ाम किया गया। महिला जो कामगार थी, महिला जो फैक्ट्रियों में काम करती थी, उनके बच्चों की देखरेख के लिए फैक्ट्रियों में ही बालवाड़ी खोल दी गई, स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराई गई, उन्हें सस्ती स्वास्थ्य सेवा जिससे उनका स्वास्थ्य सही और वो काम अच्छे से करे, उनके लिए अच्छे रहने की जगह की व्यवस्था की गई, अच्छे मकान बनाए गए, कई सारी सुविधाएँ इस बीच में उन्हें दी गई जिससे कि मजदूर भी अच्छे से कार्य कर सके। अब हम स्टालिनवाद और सामूहिकीकरण पढ़ेंगे। जैसे कि बच्चों आपको पता है बोल्शेविक के जो नेता थे लेनिन थे, उनकी मृत्यु के बाद पार्टी की कमान स्टालिन के पास आ गई। 1927 से 28 में देश में अनाज की बहुत बड़ा संकट पैदा हो गया। सरकार ने अनाज की कीमतें तय कर रखी थी और किसान उस कीमत पर अनाज बेचने को तैयार नहीं था। जो कूलक थे, यानी कि संपन्न किसान, जो रसिया में बड़े किसान होते हैं उन्हें कूलक कहा जाता था, वह सब क्या करते थे, अनाज की कालाबाजारी करते थे। वह अनाज को सरकार को नहीं बेच रहे थे, उसे जमा कर रहे थे इस उम्मीद से कि जब कीमत बढ़ेगी तब वह अपना अनाज बेचेंगे और लाभ कमाएँगे। तो सरकार ने 1928 में किसानों से जबरन अनाज खरीदा और कुल, कूलक के ठिकानों पर छापे मारे। इसके बाद भी जब अनाज की कमी बनी रही तो खेतों के सामूहिकीकरण का फैसला लिया गया। इसी के साथ स्टालिन ने सामूहिकीकरण कार्यक्रम शुरू किया और उन्नीस सौ उनतीस से पार्टी ने सभी किसानों को सामूहिक खेतों, जिसे कोल खोज कहते हैं, यानी कि सभी छोटे-छोटे खेतों को इकट्ठे कर कर किसान उन पर खेती करेंगे, उसका जो लाभ है वो, वो आपस में इकट्ठे काम करेंगे और इकट्ठे जो उन्हें प्रॉफिट होगा आपस में बांट लेंगे, ना किसी को ज्यादा मिलेगा ना किसी को कम मिलेगा। परंतु बहुत सारे किसानों ने इसका विरोध किया और ये सामूहिकीकरण जो हम देख रहे हैं स्टालिन ने किया, सभी खेतों को इकट्ठे कर कर उसमें सामूहिक कृषि का कार्यक्रम चलाया। इस सब के बावजूद भी रसिया 1930 से 33 के बीच जो अकाल पड़ा था उसका सामना नहीं कर पाया और पार्टी में ही बहुत सारे लोग नियोजित अर्थव्यवस्था, ये जो सामूहिकरण था, इसके परिणामों की आलोचना करने लगे।
अब हम देखते हैं बच्चों की रूस की जो क्रांति थी, उसका केवल रूस में ही नहीं, पूरे विश्व में प्रभाव पड़ा। जिस तरह फ्रांस की क्रांति ने स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का नारा दिया पूरे विश्व में, उसी तरह रूस की क्रांति ने कुलीन, जमींदारों, सामंतों, पूंजी पूंजीपतियों, इन सब की आर्थिक और सामाजिक सत्ता को समाप्त करते हुए विश्व में मजदूरों और किसानों की सत्ता को पहली बार स्थापित किया। रूस में सर्वहारा वर्ग का शासन, यानी कि किसान और मजदूरों का शासन स्थापित हुआ। बहुत सारे देशों में कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किया गया। कई महत्वपूर्ण भारतीय राजनीतिक एवं सांस्कृतिक व्यक्ति, व्यक्तियों ने भी सोवियत प्रयोगों में दिलचस्पी ली, जिसमें से जवाहरलाल नेहरू, रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा राममोहन राय, ये सब थे। दूसरे विश्व युद्ध तक सोवियत संघ की वजह से समाजवाद को एक वैश्विक पहचान मिल चुकी थी। रूस जो एक पिछड़ा हुआ देश था, वह महाशक्ति बन चुका था और 1950 तक आधे विश्व पर समाजवाद का बहुत गहरा प्रभाव पड़ने लगा। तो ये सब रशियन क्रांति के वैश्विक प्रभाव थे बच्चों। अब ये पार्ट यहीं पर खत्म होता है। आगे जल्द ही हम दूसरे पार्ट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।